एक महात्मा जगनात पुरी से मतुरा की ओर जा रहे थे। उनके पास बड़े सुन्दर ठाकुर जी थे। वे संत उन ठाकुर जी को हमेशा साथ ही लिये रहते थे और बड़े प्रेम से उनकी पूजा अर्चना कर लाड लडाया करते थे। ट्रेन से आत्रा करते समय बाबा न ठाकुर जी को अपने बगल की सीट पर रख दिया और अन्य संतों के साथ हरी चर्चा में मगन हो गए। जब ट्रेन रुकी और सब संत उत्रे तब वे सत्संग में इतने मगन हो चुके थे कि जोला गाड़ी में ही रह गया। उसमें रखे ठाकुर जी भी वहीं गाड़ी मे रह गए। संत सत्संग की मस्ती में ऐसा बहे कि ठाकुर जी को साथ लेकर आना ही भूल गए। बहुत देर बाद जब उस संत के आश्रम पर सब संत पहुंचे और भोजन प्रसाद पाने का समय आया तो उन प्रेमी संत ने अपने ठाकुर जी को खोजा और देखा कि हमारे ठ ठाकुर जी तो हैं ही नहीं। संत बहुत व्याकुल हो गए। बहुत रोने लगे। परंतु ठाकुर जी नहीं मिले। उन्होंने ठाकुर जी के वियोग में अन जल लेना स्विकार नहीं किया। वे बहुत विरह में रोने लगे और अपने ठाकुर जी को पुकारने तब उनके एक पहचान के संथ ने कहा कि माहराज मैं आपको नए ठाकुरजी दे देता हूँ परंतु उन संथ ने कहा कि हमें अपने वही ठाकुरजी चाहिए जिनको हम अब तक लाड़ लडाते आए हैं तब ही एक दूसरे संथ ने पूछा आपने उन्हें कहां रखा था मुझे तो लगता है गाड़ी में ही छूट गए वो एक संथ बोले अब कई घंटे बीट गए हैं गाड़ी से किसी ने निकाल लिये होंगे और फिर गाड़ी भी बहुत आगे निकल चुकी होगी इस पर वेह संथ बोले मैं स्टेशन मास्टर से बात करना चाहता हूँ सब संथ उन महत्मा को लेकर स्टेशन पहुँचे स्टेशन मास्टर से मिले और ठाकुष जी के गुम होने की शिकायत करने लगे उनने पूछा कि कौन सी गाड़ी में बैट कर आप आये थे संथो ने गाड़ी का नाम स्टेशन मास्टर को बताया तो वे कहने लगा महराज कई घंटे हो गए ये वाली गाड़ी तो यहां खड़ी हो गई है और किसी प्रकार भी आगे नहीं बढ़ रही है ना कोई खराबी है और ना कोई अन्यदिक्कत कई सारे इंजीनियर्ज अब तक चेक कर चुके हैं परन्तु कोई खराबी दिखती ही नहीं महात्मा जी बोले अब ये आगे बढ़ेगी मेरे बिना मेरे प्यारे कहीं और कैसे चले जाएंगे महात्मा ट्रेन के डिब्बे के अंदर गए और ठाकुर जी को वहीं रखे हुए पाया अपने ठाकुर जी को महात्मा ने गले लगाया और जैसे ही महात्मा जी उत्रे गाड़ी आगे बढ़ने लग गई प्रेन का चालक, स्टेशन मास्टर तथा सभी इंजीनियर्स आश्चरे में पढ़ गए और बाद में उन्होंने जब ये पूरी लीला सुनी तो वे गदगद हो गए उसके बाद वे सभी जो वहां उपस्थि थे उन सभी ने अपना जीवन संद और भगवन्त की सेवा में लगा दिया भगवान भी खुद कहते हैं भक्त जहां मंपग धरे तहां धरू मैं हाथ सदा संग लागयों फिरूं कबहूं न छोडूं साथ